आपका उत्राखंड के इस खास बुलिटेन अपना उत्राखंड में मैं हूँ आपके साथ काविद्र चौहान तो चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं आमादी पार्टी ने उत्राखंड के प्रतेक परिवार को 300 यूनिट मुफ्त बिजली देने का एलान किया है इसके तहर पार्टी ने पूरे प्रदेश में बिजली गारेंटी अभिहान की शुरुआत कर दी है इस डिजिटल अभिहान को आमादी पार्टी एक अगस्त तक कुल 15 दिन तक पूरे प्रदेश में चलाएगी पार्टी के 10,000 कारेकरता डोर टो डोर पहुँच कर लोगों का पंजी करण भी करेंगे इस अभिहान के तहर पार्टी के ओर से यूनिट बिजली गारेंटी कार्ड लोगों को दिये जाएंगे पेटरोल और डीजल की बढ़ती कीमतों को लिकर आज कांगरेस के कारेकरताओं ने हल्दवानी में अनोखा प्रदर्शन कर महेंगाई के खिलाफ आवाज उठाई प्रदर्शन के दौरान कांगरेस कारेकरताओं ने स्कूटी को रिक्से पर चड़ा कर स्कूटी में पेटरोल की जगहें गलुकोस की बोतल लगाकर बढ़ती महंगाई और सरकार के खिलाफ नार्यवाजी की महंगाई के खिला प्रदर्शन कर रहे कांग्रेस कारिकरताओं ने आरोप लगाया कि आज जहां पेट्रोल के दाम 100 उपा लीटर हो गए हैं तो दूसरी तरफ डीजल के दाम भी दिन प्रति दिन बढ़ रहे हैं एक तरफ आम जनता महंगाई की मार से तरस्त है तो दूसरी तरफ वहनों की हालत बिना डीजल पेट्रोल के खस्ता होती जा रही है इसलिए आज स्कूटी को तेल की जगए ग्लुकोस चढ़ाना पड़ रहा है कॉंग्रेसी कारिकरताओं ने स्कूटी को रिक्से में चढ़ा कर शेहर भर में घुमाया प्रदर्शन कर रहे कॉंग्रेस कारिकरताओं ने कहा कि केंदर सरकार तुरंत रसोई गैस और पेट्रोल डीजल की कीमतों को कम करने के लिए कोई ठोस कदम उठाए नहीं तो आने वाले दिनों में जनता का जीना मुखाल हो जाएगा दीजल पिट्रोल के दान अतने बढ़ गए है कि बाईक और इसकूटी के पहिया जाम हो गए है बाईक और इसकूटी को इलाज की ज़रू होता आज के अंगरेस के करकताओं के साथ डीजल पिट्रोल की बढ़ती केमतों के बिरोध में और जो हमारी बाईके खराब हो गई है उनको ठीक करने के लिए गुलुकोष चला कर रिक्सा में गुमाये है स्कूटी और बाईक को और मोधी सरकास हम लोग मांग कर रहे है डीजल पिट्रोल और रसोई गैस के दामों को वापस लेने का काम करे है कोटा मुराद नगर में विवाईता के परिजनों ने शव को हाईवे पर रखकर जाम लगाया और आरोपियों की गिरफतारी की मांग की आपको बता दें बीतर शुकरवार को कोटा मुराद नगर में महिला के देवर ने महिला की पीट पीट कर हत्या कर दी थी दौलत कुर निवासी तीस वर्षिये दीपा की शादी तीन साल पहले कोटा मुराद निवासी बिपिन से हुई थी आपको बता दें दीपा का 2 साल का एक बच्चा है और वे 6 महा की गरवती थी दीपा के देवर ने कल दीपा की पीट-पीट कर हत्या कर दी थी और उसके 2 साल के बच्चे को भी गंभी रूप से घायल कर दिया था मृतिका के परिजनों ने महिला के पती और ससुराल पक्ष पर दहेज के लिए उत्पीडन का आरोप लगाया है पुलिस ने परिजनों की तहरीर पर महिला के पती, साथ, ससुर, देवर और ननत के खिलाफ दैय जहत्या की धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है और मामले की जाज शुरू कर दी है वहीं आज मृता काका के शव का सिविल अस्वताल में पोस्मार्टम किया गया पोस्मार्टम के बाद शव को लेकर गाउं पहुँचे परिजनों ने शव को बहादराबाद भगवानपुर हाइवे पर रखकर प्रदर्शन किया परिजनों का आरोथ था कि पुलिस मामले में कारवाही नहीं कर रही है परिजनों की मांग थी कि आरोपियों की तुरंद गरफतारी की जाए वहीं इस दौरान हाइवे पर लंबा जाम लगया सूचना पाकर मौके पर पहुँची पुलिस ने जाम खुलवाने का प्रयास किया है इस दौरान पुलिस और परिजनों के बीच भी तीची नोक छोंग हो गई अगली कबर लक्सर से है लक्सर तहसील स्थित रिष्टवत लेने वाले पटवारी का वीडियो वारल होने के बाद उप जिलादिकारी शैलेंदर सिंग नेगी ने पटवारी को निलंबित कर दिया है उप जिलादिकारी शैलेंदर सिंग नेगी ने बताया है कि वीडियो वाइरल होने के बाद संबंदित लेखपाल के करत्त की रिपोर्ट जिलादिकारी हरिद्वार को भेज दी गई है आपको बता दे पटवारी ने जमीन नामांकन के लिए किसानों से रिश्वत की मांग की थी इसी दौरान किसान ने रिश्वत लेते हुए पटवारी का ओडियो बना लिया था और फिर उसे सोशल मेडिया पर वाइरल कर दिया और्डियो वाइरल होने के बाद उप जिलादिकारी शैलेंदर सिंग नेगी ने ततकाल एक्शन लेते हुए पटवारी को निलम्बित कर दिया है हरदवार में गंगा घाटों के आसपास हुडदंग करने वालों पर पुलिस कपतान कस्ने के लिए उन्होंने कमान कस लिए है पुलिस मानिदेशक के निर्देश आनुसार चलाए जा रहे है अभियान ओपरेशन मर्यादा के अंतरगत पुलिस लगातार कारवाही कर रही है इसी क्रब में हरकी पौडी के बेविन में घाटो पर चेतावनी बोर्ड भी लगाए गए है जिन पर लिखा है गंगा घाटो प पर किसी प्रकार के हुड़दंग नशा वगंदगी ना फैलाए इसके साथ ही घाटो पर पुलिस बल भी तैनात कर दिये गए है तो पुलिस ऑपरेशन चला रही है ऑपरेशन मर्यादा जिसके तैद वहाँ पर हुड़दंग मचाने वालों पर अब जो वहाँ पर साशन का जो डंडा है परिशासन का वह अब चलने लगा है ऑपरेशन मर्यादा पुलिस द्वारा चलाया जा रहा है ताकि हुड़दंग्यों को काबू किया जा सके लालकुआ के गोला पारस्तेत बाग जाला से होते हुए आधा धरजन गावों को जाने वाली सडक की स्थिती बत्तर हो गई है सडक पर बड़े बड़े गड़े हो गए हैं इससे आवागमन करने वाले लोगों को खासी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है इस मार्क से सैक्डों लोगों को आवागमन करने की मजबूरी है बारिश के कारण सडकों पर बने बड़े बड़े गड़े दिखाई नहीं देते हैं इससे आए दिन दुरगटनाय भी होती रहती हैं करीब 6 किलोमीटर लंबी इस सडक में जगह जगह गड़े होने के कारण पैदल चलना भी मुश्किल हो गया है आवागमन के द्रश्टिकोंट से अती महतोपूर माने जाने वाले इस रोड की जरजर हालत के बागजाला छेत्र के लोगों में भारी आक्रोश है इस बागजाला में इस सडकी हालत ऐसी होगी है रोड में तक आप धान की रोगाईल का हिसाब बन रहा है जो जिस रोड में इतने गड़े पानी लगातार भरे होई थुलासा पानी आने पर पुरा गड़ा भर जाता है आना जाना एतना मुश्किल हो गया इस रोड की हाले बहुत खराब होगी है और हमारे मानने लालगवा के विधायक नमी चुप उंधुका जी ने इस तरफ देखा तक नहीं और सोचा तक नहीं और यहां के ऐसे जन्पट जिने दिरहें जिन में हम लोग ने तो बार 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 इस बात तो उनके अवगत आपके द्वारा आपके माधियम से और एगिम के मासाब के माधियम से हमने हर दभे इसको जतानी कुछिश्च करें कि यहां भी एक रोड का जाल विज्चा चीह यहां रोड पढ़ने चीह विज्चिकेश में स्वास्त निदेशक गड़वाल भारती राणा राजिके चिकित साले में निरक्षन करने पहुँची उन्होंने कोरोना महमारी की तीसरी लहर की संभावना को देखते हुए बनाये गए नए आईसीउ एनाईसीउ पी आईसीउ वार्डों का निरक्षन क स्वास्त निदेशक ने अस्पताल के संपूर्ण व्यवस्ताओं पर संतुस्ती जताई है साथ ही उन्होंने बताया कि अस्पताल प्रशासन को साफ सफाई व्यवस्ता दुरुस्त करने के आवश्यक्ता है महीं मीडिया से हुई बाचीट के दौरान स्वास्त निदेशक भारती राणा ने बताया कि अस्पताल में चल रही डॉक्टरों और कर्मचारियों की कमी को भी जल से जल पूरा किया जाएगा मुझे थर्ड वेब की तैयारियां देखनी थी क्योंकि अब रिशकेश का हमारे दहरादून जिल्ले के बाद ये एक बड़ा स्पताल है अपने आपने तो उसी के तहत हमने आज निरिक्षन किया मैंने यहाँ पे तो हम थर्ड वेब में क्या देखते हैं कि हमने बच्चों के लिए बेड्स रखे है आरक्षित किये हैं जो स्पेशली बच्चों के लिए हैं और वो उक्सिजन सप्लाई वाले बेड़् हैं दूसरा हम देखते हैं कि पी आई सी उ जिसमें पेड्राटिक इंटेंसिव केरी उनिट होती है उसकी भी यहाँ पे तैयारियां बहुत अच् लगाया जा रहा है कोरोना के समभावेत तीसरी लहर को देखते हुए यह प्लांट कोविड मरीजों के लाज में बड़ा योगदान देगा उमीद है कि एक महीने के अंदर प्लांट से उक्सिजन का उत्पादन होने लगेगा इसके साथ ही गंभीर किस्म के रोगियों के ल लीटर ऑक्सिजन गैस का उत्पादन लिया जाएगा इस बारे में जानकारी देते हुए ऑक्सिजन प्लांट प्रोजेक्ट के नोडल ऑफिसर डॉक्टर अजय कुमार ने बताया है कि कोरोना संकरमन की समभावेत तीसरी लहर की चुनोतियों से निपटने में यह प्लांट विशेस लाबकारी सिद्ध होगा अभी तक एमस में भरती मरीजों के इलाज के लिए बाहर से लिक्विड ऑक्सिजन मंगवा कर उसे स्टोर किया जाता था और फिर उसे गैस में परिवर्तित कर पाइपलाइन की मदद से अस्पताल के बिविन वार्डों तक पहुचाया ज जाएगा जी हां यहां पर इस अंस्थान को पीएम केर्स फंड के द्वारा एक हजार लेटर कैपसिटी का ऑक्सिजन जेनरिशन प्लांट शुकृत किया गया है और हमारे निदेशक महोदय ने इस बात को गंभीरता से लिया है कि आगे मरीजों को थर्ड वेव में या कोई भी आपदा है उसमें ऑक्सिजन की कमीन ना रह पा है हम मुद जता रहे हैं कि यह प्लांट एक महीने के अंदर स्थापित हो जाएगा इसके पहले ऑक्सिजन हमें जो सप्लाई करते थे होस्पिटल में वो लेमो लिक्विड मेडिकल ऑक्सिजन जो हम बाहर से पर्शिज कर उत्राघंड से बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है कि उत्राघंड में बीटे 24 घंटे में कोरोना के 32 नए संक्रमित मरीज मिले हैं वहीं एक मरीज की मौत हुई है जबकि 86 मरीजों को ठीक होने के बाद घर भेजा गया है वहीं सक्रिय मामलों की संख्या घटकर 656 पहु में नहीं आया है वहीं अलमोडा में एक चमोली में एक दहरादूल में पांच हरिद्वार में पांच नैनीताल में आठ पॉडी में एक पिथोड़ागर में पांच रुद्र प्रयाग में एक टीहरी में एक उधम सिंग नगर में दो और उत्तरकाशी में दो मामले सामने आ 7356 लोगों की जान जा चुकी है नानी ताल में अब बिना मास्क घूमते मिले तो कोरुना जाच करवानी पड़ सकती है और अगर जाच में आप पॉजिटिव पाय जाते हैं तो आपको 14 दिन के लिए कुरिंटाइन होना पड़ेगा दरसल सैलानियों की भीड को देखते हुए जिलाप परशासन इस बार से और अधिक सकती करने जा रहा है इस करम में ये फैसला लिया गया है ये नियम सैलानियों के साथ साथ स्थानियन लोगों पर भी लागू होंगे अगर शेहर में कोई भी सैलानिय या स्थानिया बिना मास्क के घुमता मिला तो उनकी अनेवारे रूप से आर्टी पीसियार और एंटीजन जाश कराई जाएगी संकरमित मिलने पर उन्हें 14 दिन के लिए कुरिंटीन कर दिया जाएगा आपको बता दें कोरोना गाइडलाइन उसका उलंगन होता है देख रहे थे इसके पीछे पिछले हफते जिलापरशासन ने सैलानियों के प्रवेश के लिए एक कड़े नियम बनाये थे इनमें नैनिताल आने के लिए स्मार्ट सिटी पोर्टल में पंजी करण वा निगेटिव कोविड रिपोर्ट के अन्यवारेता के साथ एडवांस में की गई पार्किंग वाले होटलों की बुकें शामिल थी जिला प्रसासन ने सैलानियों के दो पहिया वहानों से शहर में प्रवेश पर भी पूरी तरह प्रतिबंद लगाया था उत्राघंड में आज से मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना शुरू हो गई है और पहले ही दिन 16,000 से अधिक महिलाएं इस योजना का लाब उठा चुके हैं मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में अगले एक महीने के भीतर सभी 6,000 गाओं इंटरनेट से जुड़ेंगे वहीं अगले 3-4 महीने के अंदर उत्राखंड देश का पहला राज्य होगा जहां शत्प्रतीशत लोगों का COVID-19 टी का करण होगा वहीं महीला, शाशक्ती, करण एबं बाल विकास मंत्री रेखा आर्या ने बताया कि प्रदेशत के बाद मा और कन्या, शिशु की देखभाल को प्रुसाहिद करने के लिए इस योजना को शुरू किया गया है योजना के तहट प्रसव के बाद महिला को प्रतम दो बालिकाओं के जन्म पर एक-एक मुख्यमंत्री महालक्ष्मी किट एबं जुडवा बच्चियों के जन्म पर महिला एबं बच्चों को अलग-अलग किट दिये जाएंगे उत्राखंड में कोरोना संक्रमेंट के आशंका के चलते दूसरे साल भी कावड यात्रा को स्थगेत कर दिया गया है इस मामले में पुलिस ने प्रदेश की सीमा शेत्रों से सटे यूपी के जिलों के थाना वा शेत्रादिकारियों के साथ बैठक भी शुरू कर दी है शनिवार को थाना श्यामपुर में यूपी और उत्राखंड पुलिस की संयुक्त बैठक में अधिकारियों ने कहा कि उत्रप्रदेश से आने वाले कावड यात्रियों से अपील कर हरिद्वार आने से उन्हें रोका जाए हरिद्वार आने पर आपदा धिनियंग की धाराओं में मुकदमा दर्ज होने के साथ 14 दिन के लिए कौरेंटेइन भी किया जाएगा प्रदेश सरकार की तरफ से कावड यात्रा इस्थगित करने के बाद भी कावडियों को रोकना एक चुनौती बन गई है इसके लिए हरिद्वार पुलिस ने अभी से तैयारियां शुरू कर दी है इसी करम में शनिवार को उत्राखंड और उत्रप्रदेश के अधिकारियों की थाना श्यामपुर में बैठक हुई थी उत्राखंड में सहासिक परेटन को रफ्तार देने के लिए सरकार का पूरा फोकस ट्रेकिंग कलस्टर को बढ़ावा देने पर है उत्रकाशी जिले के हरकी दून को प्रदेश का पहला ट्रेकिंग कलस्टर बनाया जाएगा इसके लिए अंगोडा गाओं में परेटन बिभाग ने जमीन भी चिनहत कर ली है दो महिने में एक कलस्टर बन कर तयार हो जाएगा प्रदेश में साल भर परेटन को संचालित करने के लिए नए सहासिक परेटन स्थल बनाय जा रहे हैं जहाँ पर सहासिक परेटकों को सभी सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी इसके लिए ट्रेकिंग कलस्टर को बढ़ावा दिया जा रहा है प्रदेश में बेविन्ने बिभागों और गड़वाल मंडल विकास निगम की खाली पड़ी संपत्ती का इस्तमाल कर उसे ट्रेकरों की सुविधा के लिए विक्सित किया जाएगा तो फिलाल के लिए उत्राखंड के इस खास बुलिटन में इतना आई बाकि देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहेगा निउस वर्ल्ड इंडिया के साथ धन्यवाद नमस्कार आप देख रहे हैं निउस वर्ल इंडिया आपके साथ मैं हूं का जो नरायन बहुत स्वागत है आपका साथ की बात में साथ की बात में आज की बड़ी खबरों का रुक करेंगे उससे पहले साथ तस्वीरे आप रेजल स्क्रीन पर देख सकते हैं ये वो तस्वीरे हैं जिन्होंने आपके जिन्दगी में असर डाला है तो चलिए पहली खबर का रुक करेंगे देश में रोजाना कई मामले सामने आते हैं कुछ ऐसे होते हैं जो बेहत दर्दनाक होते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जिनमें लापरवाही तो अधिकारियों की होती है लेकिन इसका खाम्याजा अमजनता को अपनी जान देकर चुकाना पड़ता है कुछ ऐसा ही हुआ मध्यपरदेश के विदीशा में जिस पर पियमोदी ने भी दुख्यक्तिया है मध्यपरदेश के विदीशा जिले के गंच पास सौधा इलाके में गुरवार को कुए से एक लड़के को निकालने की कोशिश के दौरान अंदर गिरे 19 लोगों को सरक्षित बहान निकाल लिया गया और 11 लोगों के शव अब तक बरामत किये जा चुके हैं खबरों की माने तो शुकरवार देरात राज्य की चिकिस्ता शिक्षा मंतरी विश्वास सारंग के हवाले से कहा गया कि लड़के का शव कुए से निकाला जाने वाला आखरी शव था जिले के प्रभारी मंतरी सारंग निका आए कि बचाव अबियान खत्म हो गया है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने शुकरवार को कुए में गिरने से मरने वाले लोगों के परिवारों के प्रती संबेदना व्यक्त की और परिवारों के लिए दो लाख रुपे की अनुगरे राश्य की भी घोशना कर दी है उन्होंने का है कि मत्य प्रदेश के विवीशा में हुए हाथसे से दुखी हूँ, शोक संवेधनाप परिवारों के प्रती है वहीं PMO से हाथसे में जान गवाने वाले लोगों के परिजनों को 2-2 लाख उर्पे की अनुग्रेयर राश्वी की गोशना भी की गई है हाथसा कैसे हुआ, यह आपको बताते हैं दरसल पुलिस के मताविक इलाके के लाल पात्रा गाउं में 10 साल का बच्छा कुएं से गिर गया इसके बाद कुछ लोग उसे बचाने के लिए कुएं में उत्रे जबकि कई लोग इसकी मदद करने लगे और माज़रा देखने के लिए जैसा कि हमेशा होता है कि कुएं के मुडेर पर लोग इखटा हो गए लेकिन उन्हें नहीं पता था कि वहाँ उनकी मौद इंतिजार कर रही है इसके बाद कुएं के मुडेर अचानक ढह गई और उस पर खड़े लोग कुएं के पानी में गिर गए कुएं लगभग 40 फिट गहरा था पानी निकानने के लिए इस्तमाल किया जा रहा टेक्टर भी कुएं में गिर गया वहीं मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान ने मामले के उचिस्तर ये जाज के आदेश दिये हैं पहले दो एम ago आइच six zero और मल्टी रोल हेलिकॉप्टर सब दी है जिससे दोनों किसे अनonder टाकत में झापा होगा जानीए क्या है इस टील की ताकत अमेरिकिनौ सेना ने भाटे नौस सेना को पहड़े दो MH607 मल्टी रोल हेलिकॉप्टर सौपे हैं भार्टे नौसेना लोगडी मार्टिन द्वारा निर्मित 24 हेलिकॉप्टरों को अमेरिकी सरकार से 2.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर की अनुमती लागत से फॉरेंड मिलिटरी सेल्स के तहत खरीद रही है नेवल एर स्टेशन नौट आइलेंड सेंड यागो में शुकरवार को एक समहारो आईजित किया गया था जिसमें अमेरिकी नौसेना से भार्टे नौसेना में हेलिकॉप्टरों के अपचारिक ट्रांसफर को मार्क किया गया था इस समहारो में भारत के राजदूत रंजीर सेंग सिधुने भाग लिया इस समहारो में वाइस एडमिरल केनेथ वाइट सेल कमांडर नेवल एर फोर्सेस यूएस नेवी और वाइस एडमिरल नवरी सेंग डिफटी चीफ औफ नेवल साफ के बीच दस्तावेजों को लेकर कार्ट्राम में अमेरुक इन और लेस्टी मार्टिन कॉर्पोरेशन का वरिष्ण पिमोडू रहा हर मौसम में sesame कारगर है मल्टी रोल हलडिकॉप्टर भारती राजदूत ने कआ कि हर मौसम में काम करने وाली मल्टी रोल हलिकॉप्टर्स को शामिल करना भारत अमारिका के बीच बने द्यूपक्षिय रक्षा सम्मंधों के लिए एक मैत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित होने जा रहा है भारते राज़ू तरणजी सिंग सिध्धु ने कहा कि भारत अमारिका की दोस्ती आसमान कुछ हो रही है आगे वो कहते हैं कि कुछ वर्षों में द्यूपक्षिय रक्षा वैपार बढ़कर 20 अरब डॉलर से अधिक हो गया है उन्होंने कहा कि रक्षा वैपार से आगे बढ़ते वे भारत अमारिका रक्षा प्रेटफॉमों के को प्रोडक्शन और को जेवलप्मेंटर पर भी साथ काम कर रहे हैं अध्या अध्धुनिक है हेलिकॉप्टर MH60R MH60R हलिकॉप्टर एक औल वेधर हलिकॉप्टर है जिसे आध्या ध्धुनिक एवियोनेसिक के साथ कई मिशन में इस्तमाल करने के लिए खास्त तोर पर डिजाइन किया गया है इंछौपर्स को शामिल करने से भार्टे नौसेणा की ट्रिकोणिया श्रमताईं बढ़ेंगी इन हैरिकॉप्टर्स को भी कई मोडिफाइड उपकरणों और हत्यारों के साथ लेस् किया जाएगा कई स्तरों पर बढ़ेगी नौसेना की ताकत भारतिय नौसेना का पहला जथा इस समय अमारिका में प्रसिक्षन ले रहा है रक्षा विभाग के मताबिक प्रस्तावित विक्री भारत को एंटी सर्फेस और एंटी सम्मरेन युद अभियानों की दिक्षा में मजबूत करेगा भारत की शमता कहीं सतरों पर भड़ेगी भारते कैबिनेट ने ततकालीन अमेरिकी राश्पती डॉनाल्ड ट्रॉम्क की अतिहासिक यात्रा से कुछ हपतों पहले ही परवरी 2020 में हलिकॉप्टर्स की खरीदारी को मंजबूरी दी थी योगी सरकार उत्रप्रदेश में लगातार बड़े बड़े इंवेस्मेंट लाने की कोशिश कर रही है ताकि यूपी में नए उद्योग स्थापित हो सके और जादा से जादा लोगों को रोजकार मिल सके वही उत्रप्रदेश में मनमताबिक सुविधाएं और माहौल मिलने की वज़ों से बड़ी कंपनियों का इंट्रेस्ट भी बढ़ रहा है आए जानते हैं बारा बंकी में किस तरह कविकास हो रहा है आईटी सेक्टर से लेकर कई तरीके के प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनिया अब अपनी एक यूनिट उत्रप्रदेश में लगाना चाह रही है इसी क्रम में भारत की फूट के विबरिज कंपनी बिटानिया इंडिस्ट्री लिमिटेड राजधानी लखनों के करी बारबंकी जिले में 300 करोड रुपे का निवेश कर रही है बिजनेस इंस्टेबलिश्मेंट के लिए कंपनी ने बारबंकी में जमीन खरीद ली है और यहाँ पर काम भी शुरू हो चुका है दरसर उतर प्रदेश के इंडिस्टियल डेवलप्मेंट मिनिस्टर सतीश महाना ने जानकारी दी थी कि बिटानिया कंपनी की तरफ से बारबंकी में किया जाने वाला इंवेस्ट्मेंट नासिर प्रदेश का विकास करेगा बलकि करीब एक हजार से जादर लोगों को रोजकार का अफसर भी देगा इसके साथी अगर एक फूड कंपनी किसी जगा पर अपनी यूनिट सापित करती है तो इससे आसपास के किसानों को भी खूब फायदा मिलता है सतीश महाना का कहना है कि मौजूदा सरकार में उपी में एक सवास्त वेबसाइक वादरण टयार हुआ है और आगे बात करते हुए सतीश महाना ने बताब कि कोरोना महामारी के आने के बाद से परिस्थित्यां काफी बदल गई है ऐसे में सरकार ने कई नीतिया लागू की हैं पिछले शेत्रों के लिए निवेश प्रोसाहन नीती 2020 के अंतरगत प्रदेश के पुरवान चल मध्यान चल और बुंदेलखन शेत्रों में और द्योगी विकास के लिए फॉर्स ट्रेक मोड में और द्योगी की कायू को आकर्शक प्रोसाहन प्रदान किये जाएंगे उत्तरप्रदेश सरकार में इस समय माननी योगी आदितनाज जी के निदेशन में बाहर का निवेश का माहौल बहुत बढ़िया तयार किया गया है इसी कड़ी में बिटानिया न और बहुत से निवेश हमको देखने को मिल रहे हैं माननी योगी आदितनाजी का कुसल निर्देशन और उत्तरप्रदेश सरकार का की मेहनत इस समय रंग ला रही है और पीछे की सरकारों ने जो एक दम आतंक का माहौल बना रखा था भै का माहौल बना रखा था उस माहौल को खतम कर दिया है मानी होगी आदितनाजी की सरकार ने अब उत्तरप्रदेश के चारों तरा बुंदेल खंड हो पुरवांचल हो मध्यान चल हो कहीं भी इस समय बहुत सी काईयां लग रही है और आने वाले दिनों में ये इस बात का परिचायक होगा कि उत्तरप्रदेश अपने आप में एक उत्तरप्रदेश बन रहा है लोग देखेंगे अभी तक जो बेरोधी हमारे उपर तंज कसते हैं उन्होंने कोई काम नहीं किया है और काम का ही इनाम हमको आने वाले 2022 के चुनाव में हमको अपना ही जो रिकार्ड है 300 से उपर सीटों का हम तोड़ने जा के लिए और के सामने आया केल गाओं में तैयारी में जुटा एक अधिकारी कोरोना संक्मित पाए गया है आयोजगो ने संक्रमित अधिकारी को 14 दिनों के लिए क्वारिंटाइन कर दिया है इससे दो दिन पहले ज्वापान में मौजूद एक खिलाडी और पांच करमचारी कोरोना संक्मित पाए गए थे वहीं ब्राजिल की जूरो टीम जिस होटल में रुकी बहां के आच करमचारीों के भी संक्मित होने का मामला सामने आये था टोक्यो में 22 अगस तक आपातकाल जापान में कोरोना के बढ़ते मामलों के भी शुकरवार को 3418 के सामने आये इस दो पार्क, होटेल, रेस्टरॉन, फ्रेटर को रात 8 बजे तक बंद करने के लिए आदेश दिये गए औलम्पिक में खुद गले में डालना होगा मेडल और ऑलम्पिक में हिस्सा लेने वाले हर एथिलिट का ये सपना होता है मेडल जीतना श्रीद हांसिल करने वाले पर मेडल पहनाया जाता है ये लमहा उनके जीवन का सबसे यादगार पल भी बन जाता है लेकिन कोरोना महमारी की कारण टौक्यों उलम्पिक्स में ऐसा नहीं होगा इस बार विजेता एथिलिटों को खुद ही अपने गले में मेडल डालना होगा साथी मेडल सरीमनी के दर्शों की एंट्री पर बैन है पहले का गया था कि अस्टेरिया में 50 प्रतिशत शमता के साथ लोगों को एंट्री दी जा सकती है लेकिन कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते वें एंट्री पर बैन लगा दिया गया है जापान के लोग उलम्पिक के पक्ष में नहीं थे जानकार बताते हैं कि जापान मिशेशकर टोक्यो की निवासी कोरोना काल में उलम्पिक आयोजन के पक्ष में नहीं है अधिकांच सर्वे में 60-70 प्रतिशत लोगों ने कहा है कि अभी उलम्पिक को टाल देना बहतर होगा मार्च में शुरू हुए उलम्पिक टॉर्च रिले को भी कई शेहरों में विरोध प्रदर्शन का सामना करना पड़ा था एक शेहर में तो मशाल बुझाने की कोशिश भी हुई थी हाला कि जापान की सरकार ने आयोजन जारी रखते का फैसला किया है राज्चियस और सेवक संग चीफ मोहन भागवत का कहना है कि हर भारते का दियने एक है आपको याद होगा कुछ दिन पहले ही ये बयान मोहन भागवत ने दिया था जिस पर राज़िती काफी ज़्यादा गर्मा गई थी हम किसी भी धर्म को मानते हूं पर हमारे डियने में कोई भी फर्क नहीं है इसलिए हिंदो मुसलिम एक जुड़ता जैसी बातों का कोई आशे नहीं है लेकिन उनके इस बयान के मतलब बड़े हैं उन्हों ने ये बयान उत्तरप्रदेश के गाज़ियाबाद में दिया राजनितिक पंडितों का कहना है कि यूपी चिनाफ की तैयारियां शुरू हो चुकी है मा पहले सी धर्मांतरन दो चाइल पॉलिसी जैसे मुद्दो पर लोग दो हिस्सों में बढ़कर बहस कर रहे हैं और अब डियने ये चर्चा और जोर पकड़े से पहली जानना जरूरी है कि मोहन भागवत के दावे में सच्चाई कितनी है क्या हमारे माबाप खांदान से आता है डियने ये पहला सवाल है डियने यानि आपके शरीर की कोडिंग आपकी हाइट कितनी बढ़ेगी आपकी नाथ कितनी लंबी होगी और आप सोचेंगे कैसे ये सब कुछ डियने की कोडिंग से ही तैह होता है हमारा शरीर 200 तरह की कोशिकाओं से बना हुआ है ये DNA उसी के अंदर क्यामिकल से बने महिन किस्म के बुने हुए धागों की तरह होता है ये हमारे भीतर हमारे माबाप के जरीया आता है इसमें दो खास बाते हैं पहली क्रोमोसम ये केवल हमारे माता पिता से मिलती है लेकिन हमारे DNA के जिन्स चाचा नाना ताव दादा यानि मा और बाप दोनों के खानदानों में से किसी के भी जिन्स से मेल खा सकते हैं ये भी मुम्किन है कि हमारे पिता दादा या पर दादा किसी के भी बाल ना जड़ते रहे हो लेकिन हमारे बाल जड़े ऐसा इसलिए कि बाल जड़ने वाले जिन्स तीन पीडियों तक एक्टिव ना रही हो और वो चौती पीडि में एक्टिव हो गई हो भार्यों की नस्ल में क्या है कई तरह के दियने। ये दूसरा सवाल है। इंग्लो इंडियन्स के लिए अलग से दो सीटे रिजर्ट कर दी गई थी एंग्लो इंडियन यानि भारते महिलाओं से पैदा होने वाले अंग्रेजों के बच्चे या फिर बिटिश महिलाओं से पैदा हुए भारतियों के बच्चे इनके DNA में भारत और परश्रिम देश दोनों के जीन्स है वहीं अब फिर बात करें मोहन भागवत की तो मोहन भागवत का कहना है कि हमारा DNA एक ही है ये पूरा सच नहीं है लेकिन जिस आधार पर वो ये बात कह रहे हैं वो आपको बता देती है असल में हरियाणा के राकीगड में खुदाई में कुछ कंकाल मिले थे हार्डवर्ड, बोस्टन, लखनव यूनिवर्सटी और डेकिन कॉलेज के 30 एतिहासकार इस पर रिसरच कर रहे थे देकिन कॉलेज के पूर प्रमुक डॉक्टर वसन शिंदे टीम का नतित कर रहे है इन्होंने 2019 में स्टडी पब्लिश की और दावा किया कि आरे बाहर से नहीं आये थे बलकि 8000 साल से यहीं थे क्योंकि जिसका अंकाल पर स्टडी की गई वो हरपा सर्बता के लोग के थे हरपा सर्बता में रहने वाले आरों नहीं वेद उपनी शेद रचे यहीं लोग पूरे साउथ एशिया में फैले इनके डियने एक ही है पूरे साउथ एशिया के डियने एक ही कहने का मतलब है कि अफगानिस्तान से लेकर पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, भारत, बांगलादेश, श्रीलंका और मालदीप के हर शक्स का डियने एक ही है इस रिपोर्ट के बाद सुप्रीम कोट में विध्या मामले की सुनवाई के दरान हिंदू पक्ष के वकील के पाराश्वरण ने दलिल दी कि आर्रे भारत के मूल निवासी हैं रामाइन में सीता श्रीडाम को आर्रे कहकर बुलाती थी ऐसे में वो बहरी कैसे हो सकते हैं यानि ये साबित हो जाता है कि हर भारतिय में एक ही वन्ष के जिन्स हैं या फिर कह लीजिए कि सब के डियने एक हैं आर्रियों के बाद हमारे देश में ग्रीक, मंगोल, मुस्लिम, पार्सी, पुर्टगाली, फ्रांसिसी और बिटिश भी आए सभी ने हमारे आँकी महिलाओं से शादी की बच्चे पैदा किये जिसके चलते देश में आज सैक्रों किसम की नसले यानि डियने मौजूद हैं नरेंद्र मोधी सरकार 2015 में हुमन डियने प्रोफाइलिंग विधेक लाने वाली थी आपको याद होगा अगर आपने ये खबरे पड़ी होगी अगर ये विधेक संसर में पास हो गया होता तो आज डियने वाला पूरा जगरा ही खत्म हो गया होता क्योंकि इस बिल के पास होने के बाद हम सभी के डियने चेक हो चुके होते लेकिन वो तैयारी पूरी नहीं हो सकी तो अब डियने को चुनावी मुद्दा बनाती है राजवितिक पाठियां सबसे बड़ा मुद्दा यही है हमें चर्चा जरूर कर लेनी चाहिए कि डियने जैसे विश्युध वैग्यानिक और यहत्यासिक बात को बार-बार राजवितिक हत्यां क्यों जोड़ देती है वो भी तब जब चुनाव सिर्फ पर होते हैं या फिर डेकिन कॉलेज पूरे की स्टड़ी 2019 में क्यों आई जब देश में लोगसवा चुनाव होते हैं इसके लिए हमें पियम मोदी और नितिश कुमार के 6 साल पुरानी एक दास्ता कहानी याद करनी होगी साल 2015 था नितिश कुमार फटपड बिहारियों के बाल नाकून थूख खूनी कर्टा कर रहे थे उन्होंने 50 लाग बिहारी लोगों के सैंपल लेकर पियम मों भुजवा दिया और कहा था लीजिये मोदी जी करा लीजिये हमारा डीने चेक मामला दरसल ये था कि 2014 के लोगसभा चुनाव के वक जब बीजेपी ने नरिंद्र मोदी को पियम पद का उम्मीदवार बनाया था तम नितिश एंडिये छोड़ गए 2015 में जो बिहार विधान सबा चुनाव आए तो वो लालू के साथ चले गए इसी बात पर पियम मोदी 21 अगर 2015 को मुझफर पुर की एक रैली में बोले शायद उनके यानि नितिश के डियने में ही गरबढ़ है पियम मोदी के मुझसे डियने निकला तो नितिश शमच गए बिहारियों को एक करने का मौका मिल गया है प्रटवार करते हैं नितिश बोले कि मोदी ने बिहार के डियने पर उंगली उठाई है जिनके पूरवजो का देश की आज़ादी की लडाए में कोई योगदा नहीं था वो हमारे डियने पर उंगली उठा रहे हैं फिर चुनाफ तक की एहम मुद्दा बना रहा अब यूपी चुनाफ से पहले मोहन भागवत को डियने की आदाई है अगर विज्यान की माने तब तो मोहन भागवत की बातों में सचाही नहीं है लेकिन ट्रेन यही करता है कि अब हमें कई लोग हमारा डियने बताएंगे यह हमारे उपर है कि हम किस की सुने तो आज यह बताना जरूरी था क्योंकि डियने को लेकर लगातार लडाईयां बढ़ती हुई जा रही है यह आपकी हमारी नहीं बलकि दारजितिक पाठियों की हिंदू-मुसल्मान एकता हमारा तो विचारे सा है कि यह शब्द ही बड़ा ब्रामत है यह दो है ही नहीं एकता की बात क्या है इंको जोड़ना क्या जुड़े हुए है यह जुड़े हुए है और यह जब मानने लगते हैं कि हम जुड़े हुए नहीं है तब दोनों संकट में पढ़ जाते हैं हम समान पुर्वजों के वहुशज है अब यह विज्ञान से भी सिद्धो चुका है हम भारत के सब लोगों का अफगानिस्तान में नभ्य का दश्रक ऐसा था कि वहां तालीबान की तूती बोलती थी लेकिन 1911 के हमलों के बाद अमेरिका ने उसामा की तलाश में जब अफगानिस्तान में हमला किया तब तालीबान की सल्तनत को भी उखाड़ पेका आज इस पर इसले बात हो रही है क्योंकि फिलहाल जो ताजा मुदा है जो कि वैश्विक स्थर पर उठाए गया है वो अफगानिस्तान और तालीबानी आतंकियों का है पिछले 20 सालों से अमेरिकी सैनिक तालीबान को तबहा करने के लिए अफगानिस्तान में ही डटे हुए थे दुनिया ने सोचा था कि वहां अमेरिका की मौजूदगी तालीबान को तबहा कर देगी लेकिन अरबो डॉलर बरबाद करने और अपनों ही हजार सैनिकों की मौद के बाद अमेरिकी सैनिक वापस लौट रहे है और इसी के साथ अफगानिस्तान में लौट रहे है तालीबानी आतंकी जिनके लिए काबुल भी दूर नहीं है जिसका डर था बही हो रहा है अफगानिस्तान से अमेरिकी सैना के रुखसत होते ही तालीबान का कोहराम शुरू हो चुका है हर तरफ गोलियों की तर-तरा हट लूट मार कबजा जारी है जगा जगा अफगान आर्मी तालीबानी लडाकों से सामने सरेंजर करने को मजबूत कर रही है अब तक देश के 85% से जादा हिस्से पर तालीबानी लडाके अपना कबजा जमा चुके हैं और वो लगातार कॉंबिंग करते हुए काबूल की तरफ बढ़ रहे हैं हलाकि इसका अंदेशा तो पहले से ही था क्योंकि अमेरिकी सेना की मौजूदगी की बच्छर से अफगान सेना कभी खुद को इतना मजबूत बना ही नहीं पाई कि वो हतियारों और रनीती के मामले में हाई टेक हो चुके तालीबान का मुकाबला कर सके ये तो होना ही था मगर अब आगे आगे जो होगा उससे तमाम अध्ये इश्याई देश फिक्रमन है ऐसा माना जा रहा है कि तालीबान के स्कूली खेल के पीछे पाकिस्तान का हाथ है जो पिछले कई सालों से अमेरिकी फॉर्ट से अफगानिस्तान से वापसी का इंतजार कर रहा था क्योंकि उसे डर था कि जिस तरह अफगान सरकार भारत के साथ अपने रिष्टे बनाता जा रहा है उसे आने वाले वक्त में उसके लिए खत्रा बढ़ सकता है मगर जो बाइडन के फैसले के बाद पाकिस्तान की बाच्छे खिल गई हैं उसे तालिबान को अपने पूरी तरह से अफगान पर कब्जा जमाने के लिए समर्थन देना शुरू कर दिया है ऐसे में तालिबान का सिर उठाना तो लाजमी ही था और हुआ भी यही अमारिका के जवानों की घरवापसी के साथ तालिबान ने तेजी से अफगानिस्तान पर कब्जा जमाने के रणीती पर काम करना शुरू कर दिया जाहिर है पाकिस्तान की नीती और नियत आतंगबाद को समर्थन करती है यही वज़ा है कि पाकिस्तान की हकानी आतंग्यों ने तालिबानियों से हाथ मिला लिया इसके बार से यह अफगानिस्तान में हालाद बदलने शुरू हो गए अफगानिस्तान में इंच इंच जमीन को बचाने के लिए खूनी संखर्श हो रहा है चारो तरफ सिर्फ खून ही खून बह रहा है हर गुजरता दिन अफगानी सरकार की हार की बारत लिख रहा है दुनिया ने सोचा था कि अफगानिस्तान में अमेरिका की मौजूदगी तालीबान को कमजोर करेगी लेकिन यहां तो उल्टा ही हो रहा है तालीबान कमजोर होने के बजाए पूरी ताकत से उभन कर सामने आ रहा है तालीबान का एक खूरी खेल तब तक चल रहा है जब अमेरिकी सेना अभी पूरी तरह से अफगानिस्तान से वापस नहीं हुई है अफगानिस्तान में कुल 20 राज़े हैं जिनके 421 जिलों में कम से कम आधे पर तालीबान ने कबज़ा कर लिया है खबरों की माने तो अब तक तालीबान ने मुल्क के करीब 193 जिलों में कबज़ा जमा लिया है बाके 149 0 में तालीबान अफगानिस्तान की आर्मी के वीश टकराव जारी है अम महज 75 0 में अफगानिस्तान की सरकार का नियंत्रण बचा है इस वक्त भी तालीबान के कई शेहरों में युद्द चल रहा है का इलागों में बंबारी हो रही है बदलते हालात में अपनी जान बचाने के लिए अफगान के लोग दूसरे देशों में शनार्थी बनने को मजबूर है तालिबान की तरफ से ये भी दावा किया जा रहा है कि बहुत जल्द उसका काबूल पर कब्जा हो जाएगा तालिबान की खूबी रही है कि अपने मकसद में काम्याब होने के लिए किसी भी हद तक चला जाता है यहां भी उसने अबाम लोगों को अपना धाल बनाना शुरू कर दिया है शहर में घुसकर लोगों के घरों पर कब्जा किया जा रहा है जाहिर ऐसे हालात में आतंकियों से निपटना मुश्किल हो रहा है तालिबान का अगला प्लान अफगान के बड़े शहरों पर जल से जल कब्जा जमाने का है अतिहासे गजनी शहर को तालिबान निगे लिया गजनी वो इलाका है जहां से काबुल और कंधार का एहम रास्ता गुजरता है कंधार से आपको याद आया होगा कि भारते पत्रकार की कंधार में ही हत्या हुई है यानि तालिबानियों के लिए अपकंधार दूर नहीं भारत का भारी भरकम निवेश अच्चे भले पत्री पर वापस आते हैं अफगानिस्तान को अमेरिका की फैसले ने सड़क पर ला दिया यहां फिर से 90 के दशक के हालात पैदा हो गए हैं फिर वहीं खौप नज़रा रहा है अफगानिस्तान में तालिबान की वापसी यकीनन परवसी मुलकों के लिए चिंता का सबब है खासकर भारत के लिए क्योंकि बीते दो दशकों के दोरान हिंदुस्तान ने अफगान में भारी भरकम निवेश किया है निवेश के अलावा भारत अफगानिस्तान के रिष्टों को भी नए आयाम मिले लेकिन अब हालाद बदल चुके हैं अफगान में बदलते हालाद भारत के लिए भी किसी चिनौती से कम नहीं है मुखे मंत्री पुषकर सिंग धावी ने सीम कैम कारले में आईजित कारकरम में मुखे मंत्री महालक्षमी योजना का शुबारम किया है मुख्य मंत्री पुषकर सिंग धामी और महिला शशक्ती करण एवं बाल विकास मंत्री रेखारे ने लाभर्ती महिलाओं को महालक्ष्मी किट का वित्वर्ण किया मुखे मंत्री ने चियनित लाभर्ती माताओं और नवजात शिशुओं को महालक्ष्मी किट वित्वित की है पूरे राज्य में समस जनपदों के कुल 16,000 से जादा लाभर्तियों को लाभन्वित किया गया है इस दोरान मुखे मंत्री पुषकर सिंग धामी ने कहा कि पृधान मंत्री नरेंदर मोदी ने बेटी बचाओ बेड़ी पढ़ाओ का अभ्यान शुरू किया पृधान मंत्री की दूर दर्शिता का परिणाम है कि इस अभ्यान से व्यापक जन जाग उपता आई है इससे निगानुपात में सुधार भी देखने को मिला है मुखे मंत्री आगे कहते हैं कि हम अपने आसपास देखे तो पाएंगे कि बेटों की बजाए बेटिया माता पिता का ज्यादा ख्याल रखती है आज जीवन को कोई भी शेत्र ऐसा नहीं है जहां बेटियों ने सफलता ना पाई हो मही नंदा गौरा देवी कन्या धन योजना बेटियों को प्रसाहित करने की मेत्वपून योजना भी है मुखे मंत्री वात्सले योजना भी शुरू की गई है जो हमारी बालिकाएं पैदा हो रही है उन बालिकाओं पैदा होने वाली बालिकाओं के लिए ये मुखे मंत्री महालक्ष्मी योजना भारम की गई है इसमें पहने चरण में आज के दिन 16,929 लोगों को इससे अच्छादित किया गया है उनको लाबानुद किया गया है और पूरे वर्स में 50,000 से भी अधिक लोगों को इसका लाब मिलेगा ये योजना निश्चित रूप से ऐसे लोग जिनको जरुवत बंद है जिनके आऊ सकता है उनके लिए ये योजना लॉंच की गई है और आने वाले समय में ये 50,000 तक लोगों को लाबानुद करें वही कैबिनेट मंतुर एकारे ने कहा है कि हमें बेटियों को आगे बढ़ाने के लिए दोहरी मानसिक्ता को खत्म करना है प्रकृति और समिधान ने समानता का संदेश दिया है इसलिए बेटियों को प्रोसाहित करना जरूरी है महिना पुरुष का समाज में समान महत्वय भेदभाव की सोच को समाप्त करना है